नमस्कार, आप देख रहे हैं Bharat Express राजस्थान और मैं हूं आपके साथ यास्मीन शेख। राजस्थान में 3 दिसंबर यानी कल ये साफ हो जाएगा कि राजस्थान में किस पार्टी का राज होगा। इसी बीच BJP के राज्यसभा सदस्य Kirodi Lal Meena ने दावा किया है कि विधानसभा चुनाव में जीतने वाले कांग्रेस उम्मीदवारों के लिए बेंगलुरु के दो रिजॉर्ट बुक कर लिए गए हैं और उसके विजयी उम्मीदवार वहां डेरा डालेंगे। उन्होंने आरोप लगाया कि कांग्रेस को विधायकों की खरीद फरोख्त करने की आदत है और कहा कि वो यही प्रयास अब भी कर रहे हैं। राजस्थान विधानसभा चुनाव की 200 में से 199 सीट पर वोटों की गिनती 3 दिसंबर को होगी। मीणा भी सवाई माधोपुर सीट से उम्मीदवार हैं। मीणा ने कहा, मैंने पुष्टि कर ली है, ये सही है कि बेंगलुरु में दो रिजॉर्ट बुक कराए गए हैं और कांग्रेस उनको वहां इकट्ठा करेंगे। BJP सांसद ने कहा कि विधानसभा चुनाव को लेकर आए एग्जिट पोल में एक रूपता नहीं है, क्योंकि कोई BJP को बहुमत दे रहा है तो कुछ इसे कम दिखा रहे हैं। उन्होंने कहा, मैं खुद पूर्वी राजस्थान में चुनाव लड़ा हूं, जहां जयपुर की घाट की घूणी से लेकर भरतपुर, धौलपुर तक 28 सीटें हैं। उनमें से 22 में मैं घूमा हूं और मैं बड़े विश्वास के साथ कह सकता हूं कि अब की बार समीकरण BJP के पक्ष में है।
देखो, आपको जानकारी है दो हज़ार अठारह में जो चुनाव हुआ तो जयपुर की घाट की गुणी से लेकर धौलपुर, भरतपुर तक मात्र एक सीट आई थी धौलपुर की। और अब मैं खुद उस इलाके से चुनाव लड़ा और 28 सीट में से 20 से 22 सीट भारतीय जनता पार्टी को मिलेंगी, जिसमें करौली है, सवाई माधोपुर है, दौसा है, अलवर का कुछ एरिया है, भरतपुर का कुछ एरिया है। वहाँ छह मंत्री भजन लाल जाटव, मैं उस मैं सभा की वो हार रहा है, रमेश मीणा मैंने सभा की वो हार रहा है, अपने परसादी लाल जी हार रहे हैं और ये वो अपने कामावाली हार रही हैं, सुभाष गर्ग, मतलब जो मैं ये मान के चलता हूँ करीबन 95 परसेंट मंत्री लुढ़क रहे हैं। और जो टफेस्ट एरिया हुआ करता था, जिसको समीकरण की दृष्टि से, जिसके कारण कांग्रेस का राज आया 2018 में, वहाँ 28 में से 20-22 सीट आ जाएं तो स्थिति स्पष्ट है कि भारतीय जनता पार्टी 120 बल्कि अगर 130 से ऊपर भी पहुंच जाए तो कोई अतिशयोक्ति नहीं होगी।
Kirodi Lal Meena ने कहा कि समीकरणों की दृष्टि से जो मैंने अंडर करंट देखा है वो BJP के पक्ष में है। जहां 2018 में मात्र एक सीट आई थी, वहीं इस बार वहां 20 सीट आ रही है। मैं बड़े विश्वास के साथ कह सकता हूं कि BJP को राजस्थान में 120 से ज्यादा सीट मिलेगी। उन्होंने कहा, राजस्थान की तस्वीर बदलने जा रही है। अंडर करंट को BJP के पक्ष में कहा जा सकता है क्योंकि युवा पेपर लीक से नाखुश हैं। प्रत्येक कांग्रेस विधायक के निर्वाचन क्षेत्र में भ्रष्टाचार चरम पर था और विधायकों के खिलाफ बड़े पैमाने पर सत्ता विरोधी लहर थी। देश और दुनिया की बड़ी खबरों को जानने के लिए देखते रहिए Bharat Express राजस्थान।